जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज़ तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ़ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, एनवायरनमेंट की एक और लेक्चर सीरीज़ में आपका स्वागत है। बहुत जल्द एनवायरनमेंट की बस सीरीज़ खत्म होने वाली है। आज हम लोग साढ़े तीन सौ प्रश्न अपने कंप्लीट कर लेंगे, बहुत जल्द इसको कंप्लीट करके। अब हम लोग जो लेटेस्ट डाटा मिसलेनियस का कंप्लीट हो चुका है वो सीरीज़ में फिर से चलाऊंगा। उसको मैंने सौ क्वेश्चन कराए हैं, आपको दो सौ क्वेश्चन उसके मैं और लेटेस्ट एंड पैटर्न के साथ करा दूंगा जो डाटा अपडेट हुआ है, ठीक है। तो इसको कंप्लीट करते हैं। आइए एनवायरनमेंट भी, बस आपको ये पाँच सौ एम सी क्यू एनवायरनमेंट के करने और एनवायरनमेंट के पी वाई क्यू, आप आराम से इससे छः से आठ सवाल गैदर कर सकते हैं, बहुत आसान होते हैं, ठीक है। तो प्लेलिस्ट बनी, अच्छे से इसको एंजॉय करिए, पढ़िए। बाकी कंप्लीट प्रिपरेशन आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ के कर सकते हैं आर ओ आर ओ की, जिसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा एक ही जगह पे दोस्तों। जो तैयारी के लिए चीज़ें चाहिए, आपको एक पन्ना भी नहीं खरीदना पड़ेगा एक्स्ट्रा। चलिए तीन सौ छब्बीस कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी स्थानीय पवन उसके क्षेत्र से सुमेलित नहीं है? Which of the following local wind is not correctly match with its area? Foehn पवनें मध्य यूरोप में चलती हैं, खमसिन नाइजीरिया, चीनूक रॉकीज और ब्रिक फील्डर ऑस्ट्रेलिया। कौन सा गलत है इसमें ये बताना है दोस्तों। तो देखिए फ़ोन जो होता है ये सेंट्रल यूरोप में चलती है, मतलब एक तरह से स्विट्ज़रलैंड है, जर्मनी है, ऑस्ट्रिया है, यहाँ पे चलती है। खमसिन पवने नाइजीरिया में नहीं चलती, ये गलत है, ये इजिप्ट में चलती है। कहाँ चलती? इजिप्ट में, या हिंदी में कहे तो मिस्र में। चीनूक रॉकीज़ में चलती है, रॉकीज़ आपको पता है यूएसए के इस साइड पे है, वेस्ट साइड पे, तो ये यूएसए में चलेंगी। ब्रिक फील्डर ऑस्ट्रेलिया में चलती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? The Vindhyachal thermal power station is located in which of the following state? UP, MP, Maharashtra या छत्तीसगढ़। तो ये जो विंध्याचल पावर स्टेशन है ये मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? एमपी में या मध्य प्रदेश, ठीक है। अगला कह रहा है परमाणु ऊर्जा संयंत्रों से संबंधित है द न्यूक्लियर पावर प्लांट्स। इनमें से न्यूक्लियर पावर प्लांट्स का क्या चीज़ सही है? उच्च प्रारंभिक लागत, उच्च रखरखाव लागत या कम संचालन लागत? High initial cost, high maintenance cost, low operation cost. तो इसका देखिए तीनों ही सही है। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियर पावर प्लांट जो होता है उसकी इनिशियल कॉस्ट जो होती है बहुत महंगी पड़ती है, मेंटेनेंस कॉस्ट भी ज़्यादा, पर ऑपरेशनल कॉस्ट बहुत कम है, ठीक है। अगला, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे पर्यावरण के अनुकूल कृषि का अभ्यास माना जाता है? फसल विविधीकरण, फली गहनता और टेंसियोमीटर का उपयोग। इंग्लिश में कहे तो in the context of India which of the following are considered to be practice of the eco friendly agriculture? Crop diversification, legume intensification या यूज ऑफ टेंसियोमीटर, ठीक है।
तो दोस्तों देखिए इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर की बात करें तो ये तीनों ही बिल्कुल सही है। फसल विविधीकरण, फली गहनता यानी लेग्यूम इंटेंसिफिकेशन और यूज़ ऑफ टेंसियोमीटर, तीनों ही बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखिए टेंसियोमीटर क्या होता है, ये सॉइल में ऐसे गाड़ के चेक करा जाता है, सॉइल के वाटर पोटेंशियल कितना है, सॉइल में मिनरल्स कितने हैं, ठीक है, ये सब चीज़ें मेजर करता है। और फसल विविधीकरण मतलब भैया एक जगह आपने अभी कुछ उगाया, गेहूँ उगाया, फिर चावल उगा लिया, फिर आलू, ऐसे आप डाइवर्स क्रॉप उगाएंगे तो सॉइल की जो इंटेंसिटी होती है, मतलब जो क्या बोलते हैं, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, ठीक है, माफ़ कीजिएगा। चलिए 330, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए ग्लोबल 500 पुरस्कार दिए जाते हैं? Global 500 awards are given for the outstanding achievement in which of the following field? प्रदूषण के खिलाफ अभियान, जनसंख्या नियंत्रण, पर्यावरण की सुरक्षा या निरक्षरता का उन्मूलन। तो देखिए ग्लोबल 500 अवार्ड ये पर्यावरण की सुरक्षा या प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट के लिए मिलता है। भारत के अनिल अग्रवाल को मिल चुका है और जो फॉर्मर यूएस प्रेसिडेंट है जिमी कार्टर, उनको मिल चुका है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। ग्रामीण समुदायों और व्यक्तियों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है जिन्होंने वन्य जीवन की रक्षा में अत्यधिक साहस और समर्पण का प्रदर्शन किया है? इंग्लिश में देखो तो which award is given to rural communities and individuals who have demonstrated extreme courage and dedication in protecting wildlife. तो दे-, दोस्तों देखिए जो भी पर्यावरण में के संरक्षण के लिए योगदान देता है उसके लिए दिया जाता है अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार। 2001 से इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो जो भी पर्यावरण के संरक्षण में अच्छी भूमिका निभाता है उसको ये अवार्ड दिया जाता है। अगला देखते हैं, भारत में रामदेव मिश्रा को डैश का जनक माना जाता है। In India Ramdev Mishra is considered to be the father of ecology, surgery, plant physiology या म्यूचुएशन थ्योरी। पारिस्थितिकी, सर्जरी, प्लांट फिजियोलॉजी या उत्परिवर्तन सिद्धांत। तो इसका भी आसान है, in India Ramdev Mishra is considered as a father of ecology. इनको रामदेव मिश्रा को फादर ऑफ इकोलॉजी माना जाता है, ठीक है, यानी इकोलॉजी जो है, पारिस्थितिकी जो है, उसका जनक माना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, खासी पहाड़ियों में पवित्र उपवनों के लिए सामान्य शब्द क्या है? The general term for sacred groves in the Khasi hills is Sarna, Kovil Kadu, Sifin या ला लिंग दो। तो दोस्तों गारो खासी जो जयंतिया हिल्स है मेघालय में, वहाँ के लोग पवित्र उपवनों के लिए ला लिंगडो यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? ला लिंगडो टर्म। तो याद रखिएगा ला लिंगडो। चलिए 334 नंबर पे आ जाते हैं, क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना का एक मिशन नहीं है? Which of the following is not a mission of national action plan on climate change? National solar mission, green Indian mission, air pollution mitigation mission या नेशनल वाटर मिशन।
तो देखिए क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट करने के लिए, मतलब क्लाइमेट चेंज को सही करने के लिए, उसकी योजना के लिए सोलर मिशन चल रहा है, ग्रीन इंडिया मिशन चल रहा है, वाटर मिशन चल रहा है, एयर पॉल्यूशन मिटिगेशन मिशन नहीं चल रहा है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। 335 देखते हैं, इनमें से कौन से औषधि प्राप्त करने के स्रोत हैं? जानवर और पौधे, सूक्ष्म जीव, कृत्रिम रूप से संश्लेषित पदार्थ, ठीक है। Which of these are the source of obtaining medicine? Animal and plants, micro organism, synthetically synthesized, ठीक है, कौन सा सही है इसमें से? यहाँ पे एक चीज़ और होना चाहिए, सिंथेटिकली सिंथेसाइज्ड प्रोडक्ट। तो दोस्तों देखिए ये जो मेडिसिन के सोर्स है ये सभी हैं, जानवर से भी मिलता है, एनिमल और प्लांट से भी मिलते हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उससे भी होते हैं, सिंथली मतलब जो सिंथेटिकली सिंथेसाइज होते हैं प्रोडक्ट उनसे भी मिलते हैं, तीनों ही सही है। 336 कह रहे हैं दोस्तों, which of the following medicine is widely use in India to treat malaria. Malaria के इलाज के लिए भारत में निम्नलिखित में से कौन सी दवा का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है? रिफैम्पिसिन, हाइड्रोक्लोरोक्विन, मतलब हाइड्रोक्लोरोक्विन होता है, और एथेम्पियोबुटोल, नाम इसका पढ़ने में जबान टूट जाएगी आपकी, एथेम्ब्यूटोल और पायराजीनामाइड, पायराजीनामाइड, ठीक है। तो कौन सा यूज होता है टू ट्रीट मलेरिया? तो बहुत ही आसान है दोस्तों, पता होगा हाइड्रोक्लोरोक्विन, ठीक है, मलेरिया के लिए हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन यूज होता है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पे है? The headquarter of Greenpeace International is located New York, Amsterdam, Hague या नैरोबी। तो ग्रीन पीस इंडिया इंटरनेशनल का ग्रीन पीस इंटरनेशनल का जो हेडक्वार्टर है ये है एम्स्टर्डम, नीदरलैंड में, ठीक है। 338 कह रहे हैं as per wild life protection act 1972 there is provision for absolute protection and offence in which of the following schedule. मतलब वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अनुसार किस अनुसूची में पूर्ण सुरक्षा और अपराध का प्रावधान दिया? अनुसूची 1 2, अनुसूची 2 3, अनुसूची 3 4 या सिर्फ अनुसूची 4। तो देखिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 शॉर्ट में समझ लीजिए, 1 और 2 जो अनुसूची है यानी शेड्यूल 1 2, शेड्यूल 3 4 जो है आपका, शेड्यूल 5 और शेड्यूल 6, ऐसे अलग अलग दिया है। 1 और 2 में एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन दी हुई है यानी पूर्ण सुरक्षा दी हुई है। अगर आप इनके किसी भी जानवर को मारते हैं जो इन शेड्यूल में आते हैं तो बहुत हाई पेनाल्टी है उसमें, ठीक है। 3 4 में पेनाल्टी है, सुरक्षा है, प्रोटेक्शन है, पर पेनाल्टीज कम है ना, सिर्फ प्रोटेक्शन है, एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन नहीं है। 5 और 6, 5 वालों को तो आप आराम से हंट कर सकते हो, जैसे काऊ है, सॉरी काऊ कह रहा हूँ मैं, क्रो है, ठीक है, रैट है और आपका चींटे वीटे हैं, मतलब ये जानवर जिनको आप मार सकते हो वो शेड्यूल 5 में है। एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन सिर्फ शेड्यूल किसको दी गई है, 1 और 2 को। तो 1 और 2 कहाँ पे आता है भैया, देखो शेड्यूल 1 और 2 ये आ रहा है, ठीक है।
यानी शेड्यूल वन टू यहाँ दिया हुआ है, वन टू, ठीक है। भारत की राष्ट्रीय वन नीति का दूसरा संस्करण किस वर्ष जारी किया गया था? In which year India second edition of national forest policy was launch? 1954, 1969, 1976 या 1988? तो दोस्तों नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी का जो दूसरा एडिशन है ये आया था 1988 में, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं 340। भारत में वन संरक्षण अधिनियम 1978 में अधिनियमित किया गया था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में अधिनियमित किया गया था। कौन सी इन दोनों में से सही है? Forest conservation act in India was enacted in 1978, environment protection act was enacted in 1986। इन दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट सही है आपको ये बतानी है, ठीक है। तो कौन सी सही होगी दोस्तों? तो देखिए पहली तो गलत है क्योंकि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट बच्चे बच्चे को पता 1980 में आई थी, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1980 में आया था, ये ठीक है, यानी दूसरी स्टेटमेंट सही हो जाएगी। अगला देखते हैं, फसल अवधि और वर्ष के दौरान फसल की आवश्यकता के अनुसार आपूर्ति की जाने वाली सिंचाई के लिए पानी कहलाता है। Water for irrigation supplied as per crop requirement throughout the crop period per year is called lift irrigation, perennial irrigation, drip irrigation या इनंडेशन, सॉरी इनउंडेशन इरिगेशन, ठीक है, या जलमग्न सिंचाई जिसको कहते हैं, टपकन सिंचाई, बारहमासी सिंचाई या लिफ्ट सिंचाई। देखिए जो भी क्रॉप पर ईयर जो भी होती है ना, मतलब जो भी फसल आपूर्ति की जाती है पूरे वर्ष, ठीक है, तो उसको परीनियल इरिगेशन बोलते हैं, ठीक है। परीनियल रिवर जैसे नहीं होती है जो बारहमासी बहती हैं, जैसे गंगा, यमुना, सिंधु, हिमालय से जो भी नदी बहती है ये परीनियल होती हैं, बारहमासी नदी होती हैं। पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर जर्मन जीव विज्ञान अर्नेस्ट हेकल ने कब किया था? The term ecology was first use by German biologist Ernst Haeckel in 1935, 1899, 1869 या 1900। कब करा था इसने यूज इसका? तो देखिए अर्नेस्ट हेकल ने इकोलॉजी टर्म का यूज़ करा, टाइम था अठारह सौ उनहत्तर। क्या टाइम था? 1869, ठीक है, 1869। पत्तों के क्लोरोप्लास्ट में क्या पाया जाता है? What is found in the chloroplast of leaves? Potassium, nitrogen, magnesium या कार्बन? तो बहुत ही आसान है दोस्तों। What, what is found in the chloroplast of leaf, तो क्या होगा? मैग्नीशियम होता है। क्या होता है? मैग्नीशियम होता है। क्लोरोप्लास्ट ऑफ लीव्स में क्या होता है? मैग्नीशियम, ठीक है। चलिए 344 देखते हैं। पर्यावरण के संदर्भ में 10% ऊर्जा स्थानांतरण नियम किसने प्रस्तावित किया था? With reference to the environment who propose 10% energy transfer rule? Darwin, Tansley, Carl Moebius या नन ऑफ द अबव? तो देखिए इसका नन ऑफ द अबव होगा क्योंकि जो लिंडमैन थे, लिंडमैन, इन्होंने दिया था 10% एनर्जी ट्रांसफर का रूल, ठीक है, याद रखना लिंडमैन। पृथ्वी पर औसत तापमान लगभग कितना है? The average temperature on earth is सैंतीस, बाईस, चौदह या दस डिग्री सेल्सियस। कितना है भैया एवरेज टेम्परेचर हमारे अर्थ का? चौदह डिग्री सेल्सियस है। पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? चौदह डिग्री सेल्सियस, याद रखना।
अगला देखते हैं, संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी सीएनजी प्राकृतिक गैस को संपीड़ित करके बनाई जाती है, जो मुख्य रूप से किससे बनती है, ये पूछ रहे हैं। CNG is made up of compressed natural gas by which, मतलब it will compose by which N H three, C H four, C O या सी एच थ्री। तो देखिए मेथेन से बनती है और मेथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर होता है। क्या होता है, सी एच फोर यानी मेथेन, ठीक है, याद रखना, कोई समस्या पानी हो तो बताइएगा। अगला, with reference to the metal ores, with reference to the metal ores choose incorrect pair. धातु और अयस्कों के संदर्भ में गलत युग्मों का चयन करना है। तो आर्सेनिक, कैलामाइन, पारा, सिनेबार, सीसा, गैलेना, टिन, कैसेराइट। मतलब कैलेमाइन जो है वो आर्सेनिक की ओर है, सिनेबार मरकरी की, गैलेना लेड की और आपका कैसेराइट टिन की। तो कौन सा गलत है? पहला गलत है, क्योंकि कैलेमाइन जो है वो जिंक की ओर होती है। किसकी होती है? जिंक की ओर है। बाकी सिनेबार मरकरी की है, गैलेना लेड की है और कैसेराइट टिन की है, ये ठीक है। तीन सौ अड़तालीस, प्रवाल भित्तियाँ मुख्य रूप से विश्व स्तर पर डैश में वितरित होती हैं। Coral reefs are mainly distributed globally in temperate water, tropical water, Antarctic water या आर्कटिक वाटर, ठीक है। समशीतोष्ण जल, उष्ण कटिबंधीय जल, अंटार्कटिक जल या आर्कटिक जल, कौन सा सही होगा इसमें से? तो जो ट्रॉपिकल वाटर है, ठीक है, यहाँ पे ही कोरल रीफ्स आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगी ट्रॉपिकल ओशियन में, है ना, twenty three and half north और साउथ के बीच में, मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन के बीच में, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर वेरिएंट नहीं सह पाती, इनको बस पच्चीस से सत्ताईस डिग्री टेम्परेचर ही चाहिए, उससे ज़्यादा में ये मरने लग जाते हैं। अगला देखते हैं, हाँ यहाँ पे ग्रेट बैरियर रीफ भी ऑस्ट्रेलिया में देखो आपको यहीं पे मिलेगी इन दोनों ट्रॉपिक्स के बीच में। निम्नलिखित में से कौन सी जैव डीजल फसल है? Which one of the following is biodiesel crop? आलू, जटरोफा, गन्ना या कपास, ठीक है। तो ये भी आसान है दोस्तों, जटरोफा जो होता है ये एक बायोडीजल होता है। क्या होता है? बायोडीजल क्रॉप है जटरोफा। चलिए आज का अंतिम प्रश्न देख लेते हैं, फिर अपने साढ़े तीन सौ प्रश्न हो जाएंगे। प्रोजेक्ट मौसम जिसे जून 2014 में लॉन्च किया गया था, यह किसकी एक पहल है? Project Mausam which was launch in June 2014 is an initiative of Ministry of Earth Science, Ministry of Environment Forest Climate Change, Ministry of Tourism, Ministry of Culture. तो मौसम जो है 2014 में लॉन्च किया, किसकी एक पहल थी? तो देखिए इसको आपको लग रहा होगा पर्यावरण मंत्रालय, पर ये जो था ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने करी थी, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और एएसआई जो थी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उन्होंने इसको मिलकर शुरू करा था, ठीक है, इसको याद रखिएगा। तो 2014 भी याद रखना, ठीक है। तो ये था आज का लेक्चर दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर की तरफ बहुत जल्द, बस डेढ़ सौ प्रश्न और फिर ये एनवायरनमेंट की सीरीज़ आपकी खत्म। बार बार इसको रिवीजन करना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी आपके लिए। बाकी एस सी एस की testseries, जी एस की फुल लेंथ की प्लीज़ आप ले लो और लगाते रहो उसको, ठीक है। और पेड क्विज ज्वाइन करके आप अपने पेड क्विज को भी अटैम्प्ट करके और अच्छी तैयारी कर सकते हो, प्रैक्टिस अच्छी कर सकते हो जी एस की दोस्तों।